हेलो गाइस वेलकम टो माई यूटूब चैनल डी टी जी यहने की दाजिलिंग टोर गाइट लाइट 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 करता हूं और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या ओला उबर सर्विसेस दाजिलिंग पे अवेलेबल हैं और क्या रिक्षा आटो टोटो दाजिलिं जी हां दोस्तों अगर आप बैठे बैठे कार को बुक कर पाएं दाजिलिंग पर भी क्या यह मज़े की बात है ना जी हां दोस्तों ओला उबर आने से इतना आसान हो गया कि आप जिस जगे पर हैं वहीं पर कार मोच जाता है श्रिप आपको मोबैल लेना है और ओला उबर आप में जाके आप क्या बुक करना पड़ेगा अगर यह दाजिलिंग पर यह भी मिल जाता तो क्या अच्छा रहता है ना तो इस वीडियो में बात करेंगे और आटो टोटो से इतना आसान हो जाता है कि हम सौट डिस्टेंस दूरी आसानी से सवस्ते दामा में हम कवर कर ल हमें फोन कल आता है क्या ऐसे मिलता है और हम जब भी टूरिस्ट को दाजिलिंग पर देखते हैं वह लोग के पूछते क्या ओला उबर क्या आप यहां पर मिलता है अगर आपको जवाब चाहे तो जरूर नहीं मिलता क्योंकि यहां पर स्टेशन है यहां पर लोग ज्यादा साइट पर जाएंगे तो ऐसा नहीं होता है आपको सौट डिस्टेंस के लिए भी रिक्षा मिल जाता है और टो मिल जाता है लेकिन दाजिलिंग पर यहां पर नहीं मिलता है तो आप इस गलत फेमी में मत बेचिये कि हम यहां के जैसे ओला उबर क्याप करेंगे रिक्षा कर करेंगे टोटो करेंगे यहां पर ऐसा सब कुछ नहीं मिलता है आइधर आपको यहां पर हायर करना पड़ता है यह तो फिर टैक्सी है यहां पर कुछ जगे पर जाने के लिए शेयर टैक्सी मिलता है वह उसके लिए भी आपको मोटर स्टेंट तक पहुंसना पड़ता है ल लगी हो तो इसे लाइक करें शेर करें और आपने दोस्तों को भी शेर करें हम सारे फैसिलिटी अवेलेबल करते हैं अगर आपको हुटेल बुकिंग करवाना हो आपको टूर गायटलाइन चाहिए हो अगर आपको साइट सिंट पैकेजिस कराना है या आपको टैक्सी के लिए अल्वेस अंदर होंगा